साकोली मार्ग पस्थीद बोडगाव देवी से नीमगाव की और जाने वाली सड़क पर दो तेंदुए नजर आने से परिसर में दहशत का माहुल निर्मान हो गया है इस मार्ग से सफर कर रहे एक वाहन चालक ने तेंदुए का वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर प्रसारित किया है वनवी भाग द्वारा तेंदुए का बंदोबस्त किया जाए ऐसी मांग शेतर के नागरी को द्वारा की गई है अलजुनी मौरगाव तैसिल जंगल से घिरी हुई है नवेकाव नागजिरा को वन्याजियो के सौरक्षन के लिए बफर जोन घोशित किया गया जिससे तैसिल के जंगल में वन्याजियो की संख्या दिनों दिन बढ़ रही है जंगल से सटकर अनेग गाव है जिससे मानों वह वन्याजियो के बीच संखर्ष की घटनाए कई बार घटित हो चुकी है बोडगाओ देवी के आसबास शाम चांडक के राइस मिल समीब एक वहन चालक ने राद 11 बजे के दोरान दो तेंदूओं को मार्ग पर देखा जिसने वीडियो तेयार किया वो परिसर के नागरिकों को सतरक रहने का आवहन किया यह वीडियो फिलहार सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है शुक्रवार 8 अक्टूबर 2021 को बोडगाओं के समीपस्त चन्ना में 32 वर्ष्य किसान पर तेंदूओं ने हमला कर उसे घायल करने की घटना भी घटित हो चुकी है आपके अपने चैनल BS Crime India News की खबर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले